फ्रेंड्स, चलिए आज हम टेस्टी सी रागी की एक नई रेसिपी ट्राई करते हैं। पहले हमने इसकी इडली बना ली है और उसके बाद फिर हम उसे रख दिए थे फ्रिज। फ्रेंड नमस्कार, आज रागी और मूंग से बना हुआ हम इडली की रेसिपी पहले बना चुके हैं और थोड़ी ज़्यादा मात्रा में बनाकर उसे रख दिया था। अब इसे चटपटा हम शाम के नाश्ते में बनाएँगे। और जो रेसिपी है पहले मैंने बनाया उसका लिंक मैं दे दूँगी। इसे पाँच से छः दिन भी आप रख सकते हैं। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालिए और छः से सात प्याज छोटी साइज़ की या बड़ी हो तो दो से तीन। और उसके बाद इसके अंदर आप जीरा, राई और फिर अपने करी पत्ते डाल दीजिए और इसे लो फ्लेम पे धीमे धीमे पकाइए। जब ये आपको लगे कि हल्का पक गया है, ट्रांसलूट हो गया है, तब इसके अंदर आप डालिए गाजर, टमाटर, जो सब्ज़ी आपको इच्छा हो, बीन्स हो। अभी मेरे पास गाजर है, टमाटर है, तो उससे ही हम डाल सकते हैं। इस तरह से हमने काट दिया है देखिए रागी को। आप चार से पाँच दिन भी इसे फ्रिज में रख सकते हैं, पर ये रागी की इडली बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। इसमें हम मसाले डाल दे रहे हैं और छोटी-छोटी मैंने कटोरियों में बनाया था, यानी जो चटनी वाली कटोरी होती है उसमें, और थोड़ा सा मसाला गरम, हल्दी, जो मसाले आप यूज़ करना चाहते हैं, अगर चाहें तो मैगी मसाले भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा सिनेमन पाउडर, इन चीज़ों को डाल के हम मिक्स करेंगे। लहसुन, अदरक और चिल्ली का पेस्ट जो हमारी सब्जी को, सॉरी, हमारे नाश्ते को काफ़ी टेस्टी स्वाद देगा। इस तरह से आप सूजी की बची हुई इडली को भी प्रयोग में ला सकते हैं। रागी की इडली बहुत हेल्दी होती है। ब्रेड वगैरह की सैंडविचेस या हम जैसे मैगी वगैरह खाते हैं वो हेल्दी नहीं होती है। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर ढक देंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं कि रागी की इडली जो है थोड़ी ड्राई किस्म की है और ड्राई हो गई है फ्रिज में रखने के कारण। थोड़ा सा इसमें हम सौंफ डाल दे रहे हैं रोस्टेड, जो हमारे इडली के स्वाद को और अधिक बढ़ाएगा, यानी नाश्ते के स्वाद को थोड़ा सा हम कश्मीरी मिर्च डाल देंगे ताकि इसका कलर थोड़ा अच्छा हो जाए। अगर आपके पास नहीं है तो मत डालिए। थोड़ा सा पानी डाल दिए थे और उसके बाद हम हमारा जो मसाला है तैयार हो गया। तो इस इडली को हम फटाफट मिला देंगे। अगर धनिया हो, पुदीना हो तो आप उसके साथ इसे सर्व कर सकते हैं। अगर आपको लगे थोड़ा सा पानी कम है तो आप एक्स्ट्रा पानी मिला दीजिए ताकि ये पूरी तरह से इडली जो है पानी को सोख कर लेगी और ये बहुत ही सॉफ्ट और गर्म होने के बाद और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो गया। इसमें थोड़ा सा मूंगफली सर्व कर दीजिए, यानी जिस भी तरह से चाहें इस नाश्ते को आप सर्व कर सकते हैं।
और मैंने इसे हल्दी की पत्ती में सर्व किया है। हल्दी की पत्ती बहुत ही हेल्दी होती है। गरम गरम हम इसके अंदर अपनी इडली को डालेंगे और उसके बाद इसे ढक देंगे तो इससे इसका स्वाद और भी अनोखा हो जाएगा और ये अपनी हल्दी का भी फ्लेवर ले लेगी। इस तरह से हम टेस्टी सी रेसिपी सर्व करेंगे। दो लोगों के लिए बनाया, आप ज़्यादा लोगों के लिए बनाइए तो भी इस रेसिपी को इसी तरह से सर्व कीजिए, लोगों को बहुत पसंद आएगा। नया और हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार है।